आज हम आपका स्वागत करते हैं Lanka Premier League 2024 की जानकारी के लिए। इस रोमांचक टूर्नामेंट का तेरहवां मैच 10 जुलाई को रंगिरी दम्बुला इंटरनेशनल स्टेडियम में खेला जाएगा, जहां Colombo Strikers का मुकाबला Jaffna Kings से होगा। इस वीडियो में power play score, toss winner, first innings का क्या स्कोर रहेगा, आज के मैच में कौन बाजी मारेगा, ये सारी जानकारी दी जा रही है। Jaffna Kings ने इस सीजन में प्रभावशाली प्रदर्शन किया है। शुरुआती हार के बाद उन्होंने लगातार चार जीत हासिल की है। वहीं Colombo Strikers का प्रदर्शन मिलाजुला रहा है, जिसमें उन्हें दो जीत और दो हार का सामना करना पड़ा है। फिलहाल अंक तालिका में Jaffna Kings शीर्ष पर है, जबकि Colombo Strikers तीसरे स्थान पर काबिज है। अब हम भारत के नंबर वन क्रिकेट मैच टिप्पर द्वारा बताए गए आज के मेगा जैकपॉट क्रिकेट मैच की भविष्यवाणी पर आते हैं कि aajka match kaun jitega. दोनों टीमों के बीच हुए अब तक के नौ मुकाबलों में से जाफना ने सात में जीत हासिल की है। पहले बल्लेबाजी करते हुए जाफना ने चार मैच जीते हैं, जबकि कोलंबो सिर्फ एक में ही जीत पा सका। वहीं लक्ष्य का पीछा करते हुए जाफना ने तीन बार जीत हासिल की है, जबकि कोलंबो सिर्फ एक बार ही जीत पा सका। ग्लेन फिलिप्स शानदार फॉर्म में हैं। उन्होंने चार मैचों में 148 रन बनाए हैं। चमिका करुणारत्ने भी निरंतर प्रदर्शन कर रहे हैं। उन्होंने 10 मैचों में 140 रन बनाए हैं। गेंदबाजी की बात करें तो मथीशा पथिरना प्रभावी रहे हैं। उन्होंने 10 मैचों में 13 विकेट लिए हैं। शादाब खान ने चार मैचों में छह पॉइंट सिक्स की इकोनॉमी और नौ पॉइंट तीस के स्ट्राइक रेट से नौ विकेट लिए हैं। Jaffna Kings की ताकत, लगातार चार जीत के बाद Jaffna Kings सबसे संतुलित टीम नजर आ रही है। उनकी बल्लेबाजी लाइनअप बेजोड़ है। पथुम निसंका ने पांच मैचों में 214 रन बनाए हैं। अविष्का फर्नांडो ने पांच मैचों में 210 रन बनाए हैं। बता दें कि वह टूर्नामेंट में सबसे ज्यादा रन बनाने वाले खिलाड़ी हैं। गेंदबाजी की बात करें तो तबरेज शम्सी अपने दो मैचों में प्रभावी रहे हैं। उन्होंने 5.63 की इकोनॉमी से चार विकेट लिए हैं। अगर टॉस की बात करें तो आज के मैच में सिक्का किसके पक्ष में गिरेगा? हमारी 100% मैच भविष्यवाणी के अनुसार इस मैच में toss prediction, toss Colombo Strikers toss जीतेगी। टॉस की कोई रिपोर्ट या विश्लेषण नहीं होता है, बस एक अनुमान है। लाइक, सब्सक्राइब करें, कमेंट्स में आपकी विनिंग टीम बताएं। Colombo Strikers के लिए रहमुल्लाह गुरबाज और एंजेलो पेरेरा बल्लेबाजी लाइनअप को मजबूती देंगे। टीम में मजबूत ऑलराउंडर और गेंदबाजी यूनिट भी है, जिन्हें प्रभावी ढंग से उपयोग करने की आवश्यकता है।
अगर Colombo Strikers की टीम पहले बल्लेबाजी करती है पहली पारी में छह ओवर के पावर प्ले में रंजीरी डम्बुला इंटरनेशनल स्टेडियम डम्बुला मैदान की पिच और पूर्व के मैचों में खिलाड़ियों के प्रदर्शन के आधार पर 42 टू 50 के बीच स्कोर कर सकती है। दूसरी ओर 20 ओवर की पहली पारी में लंबी पारी में स्कोर 152 टू 181 के बीच हो सकता है। लाइक, सब्सक्राइब करें, कमेंट्स में आपकी विनिंग टीम जरूर बताएं। Jaffna Kings लगातार चार जीत के बाद सबसे मजबूत टीम नजर आ रही है। उनकी बल्लेबाजी लाइनअप सबसे बेहतरीन है। हालांकि क्रिकेट में कुछ भी निश्चित नहीं होता। Colombo Strikers में भी जीत की क्षमता है। हमारा मानना है कि यह मैच रोमांचक और हाई स्कोरिंग होगा। Match report is Jaffna Kings यह मैच जीतेगी।
दोस्तों, हमारी लगातार टॉस प्रेडिक्शन, मैच भविष्यवाणी, पावर प्ले स्कोर रन, पहली पारी में कितने रन बनेंगे, बैक टू बैक पास होती जा रही है। हमारी मैच भविष्यवाणी जानने के लिए हमारे Telegram लिंक से कनेक्ट होना है। वो डिस्क्रिप्शन में दिए हुए Telegram लिंक पर क्लिक करके हमारे चैनल से जुड़ सकते हैं।